अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। तो आज हम बात करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 10A के क्वेश्चन नंबर 3 की। मेरे पास ये बुक 2 है जिसको हम D2 भी बोलते हैं और उसका ये चैप्टर नंबर 10 चल रहा है जिसका नाम है पाइथागोरस थ्योरम। तो इस चैप्टर से रिलेटेड डिफरेंट कंटेंट मैं अपने चैनल पर पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। मैंने इस चैप्टर के नेम से एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप इस चैप्टर से रिलेटेड बाकी सोल्यूशन में इंटरेस्टेड हैं जो कि मैंने अभी तक अपलोड कर दिए हैं और जो इन फ्यूचर अपलोड करूँगा, तो आप वो प्लेलिस्ट देख सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसके अलावा भी D2 से रिलेटेड डिफरेंट कंटेंट मैंने कवर किया हुआ है और वो आपको मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में नज़र आ जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वो प्लेलिस्ट चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको कोई क्वेश्चंस हैं, सजेशंस हैं मेरे वीडियो कंटेंट के हवाले से, तो उसके लिए मैंने एक फेसबुक पेज बनाया हुआ है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में गिवन है। आप उस फेसबुक पेज के थ्रू अपने क्वेश्चंस को, सजेशंस को मुझ तक पहुँचा सकते हैं। तो आज हम स्टार्ट करने लगे हैं इसका क्वेश्चन नंबर 3। मैं इसकी स्टेटमेंट यहाँ से रीड कर देता हूँ। मैंने ये स्टेटमेंट आगे नीट करके लिख भी ली हुई है, हम वहीं इसको सॉल्व करेंगे। तो जस्ट इसको ओवरव्यू लेने के लिए मैं यहाँ से इसको रीड कर रहा हूँ। तो लिखा हुआ है इन ट्राई एंगल, ये जो बॉक्स ट्राइंगल बना हुआ है इसको हम इसी तरह पढ़ेंगे। इन ट्राई एंगल ABC, एक ट्राइंगल है जो ABC है, यानी उसके जो वर्टिसेस हैं वो A, B और C हैं। तो उसमें जो AB की लेंथ है वो 8 सेंटीमीटर है, BC की लेंथ 15 सेंटीमीटर है और इसको हम पढ़ेंगे एंगल B, और एंगल B जो है वो 90 डिग्री है। जाहिर बात है, मैंने आपको बताया था कि जब भी कोई ट्राइंगल में एक एंगल 90 डिग्री का नजर आए तो उसको हम राइट एंगल ट्राइंगल बोलते हैं। तो बेसिकली ये एक राइट एंगल ट्राइंगल की बात कर रहे हैं ABC, जिसमें AB की लेंथ गिवन है 8 सेंटीमीटर, BC की लेंथ गिवन है 15 सेंटीमीटर और एंगल जो है B पे वो भी गिवन है जो कि 90 डिग्री है, जिसकी वजह से हम इसको राइट एंगल ट्राइंगल बोल रहे हैं। तो find the length of AC। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, दो लेंथ्स गिवन है, एक एंगल बताया हुआ है और हमने AC length find out करके दिखानी है। और आपको पता है इसके लिए हम ये राइट एंगल ट्राइंगल है, इसमें पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे और उसकी मदद से ये बहुत ईजीली हम इसको फाइंड आउट कर पाएंगे। तो आइए सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो ये आपके सामने मैंने क्वेश्चन दोबारा से लिख लिया है। AB आप देखें लेंथ 8 सेंटीमीटर है, BC length 15 centimetre है। इसको हम पढ़ते हैं एंगल, ये जो पीछे सिंबल लगा हुआ है इसको हम पढ़ेंगे एंगल। ये एंगल B है जो कि 90 डिग्री है और AC की लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो मैं इसकी एक रफ सी फिगर बना रहा हूँ, ये आप ना भी बनाएं तो ठीक है, ये जस्ट मेरी कह लें रफ सी फिगर है आपको समझाने के लिए। तो ये एक एंगल 90 डिग्री है तो इसका मतलब है राइट एंगल ट्राइंगल की बात हो रही है। तो मैं यहाँ पर एक राइट एंगल ट्राइंगल बना लेता हूँ। Let's say मेरा जो राइट एंगल ट्राइंगल है वो इस तरह का है। ये मैं एक ट्राइंगल बनाता हूँ यहाँ पर इस तरीके से, आप भी बना सकते हैं, आपके लिए थोड़ी आसानी हो जाएगी, ना भी बनाए तो वैसे भी चीज़ें क्लियर होती हैं। तो आप देखिए मैं इसको लिख लेता हूँ ABC triangle है, तो मैं इसको एंटी क्लॉकवाइज लिख रहा हूँ, A B और C। Anti clockwise मतलब इस तरीके से, इधर से इस तरफ, ठीक है। तो अब उन्होंने कहा है B पे 90 डिग्री है, तो B यहाँ पे, मैं इस पर 90 डिग्री बना लेता हूँ। ये मेरे पास हो गया 90 डिग्री का एंगल, ये बॉक्स का मतलब है यहाँ पे 90 डिग्री है।
AB उन्होंने कहा है 8 सेंटीमीटर है, तो इस AB की जगह पे मैं क्या लिख देता हूँ, ये है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। BC उन्होंने कितना कहा है, वो है 15 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 15 सेंटीमीटर। और AC की लेंथ, ये जो लेंथ है ये हमने क्या करके दिखानी है, फाइंड आउट करके दिखानी है। ये हमारा सिंपल सा क्वेश्चन है। अब आपने ये चीज़ याद रखनी है, मैंने आपको पहले पिछले क्वेश्चन में बताया कि जब भी राइट एंगल ट्रायंगल आता है उसमें पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं, क्योंकि Pythagoras theorem basically right angle triangle पे ही लगता है, इसके अलावा किसी ट्रायंगल पे नहीं लगता। और उसके लिए मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई थी कि पाइथागोरस थ्योरम के अंदर ये चीज़ ज़रूरी होती है कि आपको पता हो हाइपोटेन्यूज क्या होती है, जिसको हम longest side of a right angle triangle भी बोलते हैं। तो आप देखना है आपने कि जब भी आपके पास कोई राइट एंगल ट्रायंगल हो उसमें 90 डिग्री का एंगल कहाँ पे बन रहा है। देखिए 90 डिग्री का एंगल यहाँ पर बन रहा है, तो 90 डिग्री की जो ऑपोजिट साइड हुआ करेगी हमेशा वही आपके पास हाइपोटेन्यूज कहलाएगी, या उसी को हम बोलेंगे लॉन्गेस्ट साइड, जो कि यहाँ पर है AC। तो इसका मतलब है AC ही लॉन्गेस्ट साइड है हाइपोटेन्यूज, और वही आपने देखे यहाँ पे मैंने क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है, फाइंड भी करके दिखानी है, और बाकी दो साइड्स गिवन है। तो इसका मतलब है हम यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे और बहुत ईजीली ये हाइपोटेन्यूज निकाल लेंगे। आपको फॉर्मूला आना चाहिए, मैं भी यहाँ पे नीचे लिखने भी लगाऊँ और उसकी मदद से ईजिली सॉल्व हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे बाय यूजिंग, ये आपने मेंशन करना है कि हम ये वाला थ्योरम यूज़ कर रहे हैं, by using Pythagoras theorem, by using Pythagoras theorem, ठीक है। अब पाइथागोरस थ्योरम क्या होता था? पाइथागोरस थ्योरम ये होता था कि जो लॉन्गेस्ट साइड है, यानी जो हाइपोटेन्यूज है, अगर आप उसका स्क्वायर करें तो लॉन्गेस्ट साइड कौन सी है, जो 90 डिग्री के सामने होती है, जिसको हम हाइपोटेन्यूज बोलते हैं, ए से लेकर सी तक। यानी अगर आप इसका स्क्वायर करें तो मैं लिखूंगा अगर आप AC का स्क्वायर करें तो वो इक्वल आनी चाहिए दो चीज़ों का स्क्वायर करने के बाद उनके सम के। दो चीज़ें कौन सी होती हैं, जो बाकी दो साइड्स होती हैं, जैसे एक साइड क्या है 8 और एक साइड क्या है 15। तो मैं एक तरफ लिख लेता हूँ 8 का स्क्वायर और दूसरी साइड क्या है 15, एक दफ़ा लिख लूँगा उसका स्क्वायर और इनको क्या कर दूंगा सम। इसको हम बोलते हैं पाइथागोरस थ्योरम कि जो लॉन्गेस्ट साइड का स्क्वायर होता है वो sum of squares of two sides के इक्वल होता है, यानी स्क्वायर करें अलग अलग और उनका सम कर दें उसके इक्वल होता है, ठीक है। अब आपने जस्ट इनको सॉल्व करना है। जैसे 8 का स्क्वायर आपको पता है कितना होता है, वो होता है 64, 8 8 टाइम्स कितना होता है, वो होता है आपके पास 64। अब इसी तरीके से आपने 15 का स्क्वायर करना है। 15 का स्क्वायर क्या होता है, 15 को 15 से मल्टीप्लाई कर दें, ये आपको याद भी होगा 225 होता है, तो यहाँ पे आप लिख दें 225 और यहाँ पे आपके पास क्या रहेगा, AC का स्क्वायर वैसे का वैसे ही रहेगा। अब आप 225 में 64 को ऐड कर दें ताकि आपके पास ये फर्दर नंबर आ जाए। मैं इसको थोड़ा सा पेज को नीचे कर लेता हूँ ताकि हमारे लिए थोड़ी सी आसानी हो जाए। तो हमने इसको ऐड करना है जस्ट, तो मैं इसको नीचे कर लेता हूँ ताकि हम इसको सॉल्व आसानी से कर पाएँ। तो हमारे पास ये हो जाएगा AC square, ठीक है, और 64 में आप 225 ऐड करेंगे तो कितना आएगा 289।
और यहाँ पे आप देखें आपने AC find out करना था तो AC के ऊपर स्क्वायर आ रहा है, तो जब भी किसी चीज़ पे स्क्वायर आ रहा हो आपने उसको ख़त्म करना हो तो उसके लिए आप स्क्वायर रूट सप्लाई करते हैं दोनों साइड्स पे। तो आप लिख भी सकते हैं टेकिंग स्क्वायर रूट और बोथ साइड्स, अगर अलग से स्टेप में, मैं इसी स्टेप में कर रहा हूँ। तो इसी स्टेप पे आप जब इस तरह करेंगे तो स्क्वायर और स्क्वायर रूट हमेशा कैंसिल आउट हो जाते हैं। तो यहाँ पे जस्ट क्या बचेगा AC, और आपको 289 का स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। तो 289 का जो स्क्वायर रूट होता है वो होता है 17, क्योंकि जब आप 17 को 17 से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास कितना आता है 289। और स्क्वायर रूट के नीचे जो भी नंबर लिखा होता है उसका मतलब यही होता है आपने एक ऐसा नंबर ढूंढना होता है जिसको इटसेल्फ मल्टीप्लाई किया जाए या आप कह लें उसका स्क्वायर लिया जाए तो वो आपको वो वाला नंबर दे जो कि हमारे केस में 289 है। तो 17 का स्क्वायर करने से 289 आता है, तो इसलिए स्क्वायर रूट ऑफ 289 करेंगे तो वो क्या आएगा आपके पास 17 ही आएगा। और यहाँ पे ये चीज़ें सेंटीमीटर्स में लिखी हुई हैं तो आपने भी यहाँ पे सेंटीमीटर्स यूज़ करना है क्योंकि ये लेंथ है। अब दूसरी बात, स्क्वायर रूट्स को अक्सर सॉल्व करने के बाद हम उसके साथ दो साइंस लगाते हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। यहाँ पे हम नेगेटिव नहीं लगा रहे, उसकी वजह यह है कि AC एक लेंथ है और जो लेंथ्स होती हैं ट्राइंगल की या किसी भी शेप की वो हमेशा पॉजिटिव कंसिडर की जाती हैं, वो नेगेटिव नहीं होती। तो इसलिए हम यहाँ पे ये चीज़ मेंशन कर देंगे, ये जो हमने साइड यूज़ की है AC, ये ग्रेटर देन 0 है। ग्रेटर देन 0 का मतलब क्या होता है, पॉजिटिव, क्योंकि 0 से जो भी नंबर बड़ा होता है वो उनको पॉजिटिव ही बेसिकली कहते हैं। तो इसलिए हम यहाँ पे सिर्फ पॉजिटिव लेंथ ही कंसिडर करेंगे क्योंकि ये लेंथ ऑफ अ ट्राइंगल है। तो ये हमारे पास हो गया AC का आंसर 17 सेंटीमीटर। इसमें आपने एक चीज़ गौर रखनी है कि आपने हाइपोटेन्यूज यानी लॉन्गेस्ट साइड को सही तरह चूज़ करना है। अगर आपने हाइपोटेन्यूज किसी और को चूज़ कर लिया तो आपका क्वेश्चन जो है गलत हो सकता है, इसलिए आप चीज़ों को अच्छे से पढ़ें और देखें हाइपोटेन्यूज कौन सी बनती है और उसी को हाइपोटेन्यूज की जगह पे लिखें। और मैं ये भी चीज़ें ऐड कर रहा हूँ इस चीज़ों में ताकि आप इसमें कंफ्यूज ना हो कि पाइथागोरस थ्योरम की जो वैसे रिप्रेजेंटेशन है जो हम अक्सर आगे भी जाकर यूज़ करेंगे वो हुआ करेगी हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, जो कि यहाँ पे भी वो यूज़ कर रहे हैं, और दूसरी तरफ आया करेगा बेस का स्क्वायर यानी बी स्क्वायर, और उसमें प्लस किया करेंगे परपेंडिकुलर का स्क्वायर पी स्क्वायर। क्योंकि अभी यहाँ पे बेस परपेंडिकुलर के बारे में मैं नहीं बता रहा क्योंकि वो एंगल से भी जुड़ी होती है, एंगल को रेफरेंस मान के हम किसी को परपेंडिकुलर और उसी के लिहाज से बेस कंसीडर कर रहे होते हैं। अभी मैं जनरली इन चीज़ों के ऊपर जो है नहीं जा रहा और यूज़ यही कर रहा हूँ, लेकिन बेस और परपेंडिकुलर के बारे में आपको यहाँ पे मैं कंफ्यूज नहीं करना चाह रहा। तो अभी तक आपने चीज़ों को इसी तरीके से रखना है, जैसी जैसी ये चीज़ें आएंगी मैं इसमें साथ साथ एक्सप्लेन करता जाऊँगा। तो ये था हमारा ये वाला क्वेश्चन। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बाकी सोल्यूशंस के साथ।